हेलो ऐवरिवान! वैलकम बैक तो माई चाइनल! инструмент में मिलने वाला लच्छा अनियन सेलिद हम सब को बहुत पसंद होता है इनदियन फूड में लच्छा अनियन सेलिद बहुतती बहतरीन साइड डिश है रेस्टरेंट में इस सैलेट को जादा तर पंजाबी फूड के साथ सर्व किया जाता है आप इस डिश को असानी से घर पर बना सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने दो मीडियम साइस के प्याश लिए हैं ये भुना हुआ जीरा पाउडर है आप चाहे तो बिना भुने भी जीरा पाउडर डाल सकते हैं मुझे भुने हुए जीरे की खुश्बू पसंद है इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ हाफ लेमिन, काश्मीरी लाल मिर्च, चाट मसाला, हरा धनिया और काली मिर्च का पाउडर सबसे पहले प्याश को पतली स्लाइस में कट कर लेंगे अब हम इसे रिंग शेप में कट कर देंगे आप वीडियो में देख सकते हैं खर बना देख सबसे रहाँ आप लोगमिन, काश्मीरी लिधन, काश्मीरी लेल देख सकते हैं यूस्यों अबपक्ष्ण सकते हैं सबी प्याज को हम इस तरह से कट कर लेंगे अब हम इसमें एक चमच काश्मीरी लाल मिच का पाउडर डालेंगे यह तीखा कम होता है कलर के लिए यह जादा यूज होता है एक चमच भुना हुआ जीरा एक चोटा चमच चाट मसाला एक दो पिंच हम काली मिच डालेंगे आधा नीमबूनी चोड़ कर डाल देंगे एक दो पिंच हम नमक डालेंगे इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम इसमें फ्रेश हरा धनिया डाल देंगे और इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इस सारे मसाले प्याज पर अच्छे से लग जाएं लीजे तयार है मसाले दार लच्छा अनियन सैलेड आप इस रेसिपी को एक बार जरूर बनाएं ये आपको बहुत पसंद आएगी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक जरूर करें शेयर करें और ऐसे ही यूसफुल वीडियो देखने के लिए जल्दी से मेरे चानल को सबस्क्राइब करें मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई